नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। Sandeep Jyani नाम है हमारा और हम पढ़ रहे हैं irrigation engineering. आज बात करेंगे दोस्तों किस तरीके से सोर्स से पानी जो है वो हमारी फील्ड तक पहुंचता है और किस तरीके से रिवर के अंदर हम रिवर के पानी को कंट्रोल कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं। Trigger ट्रेनिंग की बातें करेंगे और रिवर्स जो हैं उनके टाइप क्या हैं उनके बारे में जानेंगे, साथ ही साथ में Canals जो हैं उनके क्या टाइप हैं इनके बारे में जानेंगे। Basically we are going to study about the various streams of water that come towards our field. तो इन्हीं के बारे में दोस्तों हम जानेंगे। हमारे session यूट्यूब पे होते हैं और app के ऊपर होते हैं। App का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप प्ले स्टोर पे Sandeep Jyani नाम से भी आप सर्च करेंगे तो आपको app दिख जाएगी। यूट्यूब पे मंडे टू फ्राइडे 9 पीएम हमारा session होता है और app के ऊपर सुबह सुबह 9 बजे 11 बजे हमारे सेशंस होते हैं। अगर आप app पर भी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे ऑनगोइंग कोर्सेज के अंदर आप कोर्स परचेज करते टाइम कोड यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। शुरू करते हैं दोस्तों पढ़ाई हमारी। रिवर्स एंड Trigger ट्रेनिंग की अगर हम बात करें तो सबसे पहले टाइप्स ऑफ रिवर को जान लेते हैं। रिवर के अलग अलग टाइप्स क्या हैं। रिवर को हम क्लासीफाई कर सकते हैं, रिवर्स को हम बांट सकते हैं, बता सकते हैं अलग अलग तरीके से। पहला क्लासिफिकेशन जो आता है वो on the basis of their discharge. Discharge मतलब कितना अमाउंट ऑफ वाटर उनके अंदर आ रहा है और कितनी ड्यूरेशन के लिए। अगर हमेशा बहता रह रहा है तो ऐसी रिवर को बोल देते हैं पेरिनियल रिवर। तो on the basis of discharge कितना है उसके हिसाब से रिवर्स का क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। फिर on the basis of their stability, कि रिवर जो है वो स्टेबली फ्लो, फॉलो, फ्लो कर रही है या फिर ऐसी रिवर है जो बहुत सारा मटेरियल ला करके डिपॉजिट कर रही है, या फिर ऐसी रिवर है जो बहुत ज़्यादा मटेरियल स्काउरिंग करवा के आगे लेके जा रही है। हालांकि एक ही रिवर है वो एक जगह पर एग्रेडिंग शो करेगी, एक जगह डिग्रेडिंग शो करेगी, मतलब कहीं ना कहीं से मटेरियल उठा रही होगी और कहीं ले जाकर के डिपॉजिट कर रही होगी। तो on the basis of its stability हम उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। On the basis of reach, मतलब कि रिवर कहां पर है इस वक्त, वो रिवर माउंटेनियस रीजन से जा रही है, बोल्डर रीजन से जा रही है, प्लेन रीजन में पहुंच गई है, डेल्टा रीजन में पहुंच गई है, सी के अंदर जा चुकी है, कहां पर है वो। तो on the basis of its location कि कहां पर एट प्रेजेंट वो है, उसके हिसाब से भी हम उस रिवर को डिफाइन कर सकते हैं। या फिर अगर आप रिवर को टॉप व्यू से देखें, एक टॉप व्यू से देखें तो रिवर आपको कैसी दिखाई देती है, इसके हिसाब से हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला क्लासिफिकेशन आता है on the basis of discharge. Discharge के बेसिस पे सबसे पहली आती है पेरेनियल रिवर्स। पेरेनियल रिवर्स जो है वो अपना पानी ऑब्टेन करती हैं। पेरेनियल रिवर्स फॉर्म होती है जहां से ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, स्नो मेल्ट हो रही है, आइस मेल्ट हो रही है, वहां से अपना पानी लेकर के आ रही हैं। तो ये थ्रू आउट द ईयर बहती रहेंगी।
ये इस बात पर निर्भर नहीं करेगा कि इस साल वर्षा कितनी हुई और उसके हिसाब से उस रिवर में पानी आया, नहीं, ये अपना कैचमेंट से पानी ना लेकर के स्नो से पानी लेकर के आती हैं। कैचमेंट एरिया मतलब किसी भी रीजन में कोई भी बारिश हुई तो वो धीरे धीरे वाटर फ्लो करके एक स्ट्रीम है जो सबसे नीचे है वो बाकी एरियाज के कंपैरिजन में डिप्रेशन में है, तो सारा पानी उसके अंदर आ जाएगा और फिर उसमें फ्लो करना लग जाता है। तो उस रिवर की बात नहीं कर रहे हम, पेरेनियल रिवर की बात कर रहे हैं जिसके अंदर ज्यादातर क्वांटिटी ऑफ वाटर स्नो या आइस के मेल्ट करने से ही उसके अंदर आ रहा है। So perennial rivers obtain their water from melting snow for the larger part of the year, besides getting rain during the rainy season. Rainy season में मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है वो स्नो या आइस से ही इसको मिलता है। सेकेंड आती है non perennial rivers. Non perennial rivers को जो पानी मिलता है वो स्नो या आइस से नहीं मिलता है, वो जब गर्मियां आएंगी या फिर ऐसे कह लीजिए जब बारिश आ जाएगी तो उस वक्त वो सूखी, बारिश नहीं आएगी, जिस वक्त बारिश नहीं आएगी उस वक्त वो सूखी रहेंगी, जब बारिश आएगी तभी वो फ्लो करेंगी। तो ऐसी रिवर्स को बोलते हैं नॉन पेरिनियल रिवर्स। फिर उसके बाद फ्लैशी रिवर्स। फ्लैशी रिवर्स कौन सी रिवर होती हैं? फ्लैशी रिवर वो रिवर्स हैं जिनमें पानी हमें मोमेंटरीली देखने को मिलता है। आज खूब सारी बारिश आई, आज और कल पानी दिखा उस रिवर में, उसके बाद नहीं दिखा, तो ऐसी रिवर्स को बोलते हैं फ्लैशी रिवर्स। जैसे फ्लैश ऑफ लाइट होता है, आप फोन से फोटो खींचते हैं तो वो क्या करता है, फ्लैश करता है, एकदम लाइट ऑन हुई ऑफ हो गई, तो वैसे ही ये रिवर फ्लैश कर रही है, ये फ्लैशी रिवर है कि जैसे ही चली एक से दो दिन के अंदर अंदर फिर से गायब हो गई। यहाँ पर थोड़ा बहुत डिस्चार्ज भी आ जाए, थोड़ा बहुत पानी भी आ जाए अगर बारिश का, तो उससे वो दिखने लगेगी और फिर उतने ही जल्दी वो गायब हो जाएगी। उसके बाद आते हैं वर्जिन रिवर्स। वर्जिन रिवर ऐसे एरियाज के अंदर एग्जिस्ट करती है जहां पर पानी की बहुत ज्यादा कमी है, टेम्परेचर जो है वो बहुत गर्म है, या फिर वहां पर इवेपोरेशन और सीपेज के लॉसेस ज्यादा हैं कि पानी रिवर के अंदर फ्लो करने जा रहा था लेकिन ज्यादातर पानी इवेपोरेट हो गया या सॉइल के अंदर ही चला गया, परकोलेट कर गया, उसके अंदर ही चला गया वो। तो ऐसी रिवर्स जो हैं वो कुछ दूर चलने पर गायब होनी होती हुई दिखती है हमें, तो ऐसी रिवर्स को बोलते हैं वर्जिन रिवर्स। पेरेनियल हमेशा बहने वाली, कभी कभार बहने वाली नॉन पेरेनियल, मोमेंटरली एक दो दिन के लिए दिखने वाली फ्लैशी रिवर और कहीं पे जाकर के गायब हो जाने वाली, ये आपके पास वर्जिन रिवर्स कहलाती हैं। नेक्स्ट आते हैं on the basis of their stability. Second part पे चलते हैं। On the basis of stability of river, सबसे पहले आती है स्टेबल रिवर्स। स्टेबल रिवर्स का मतलब है कि अब वो रिवर जो है वो अपने चैनल के अंदर ज्यादा बदलाव नहीं शो करेगी, ज्यादा चेंजेस जो है वो नहीं शो करेगी। हाँ, अपने बेड के अंदर अंदर तो चेंज कर सकती हैं, या फिर ये कह लीजिए अपने जो परमानेंट बैंक्स हैं उनके अंदर तो चेंज शो कर सकती है, लेकिन इसके बियॉन्ड चेंज नहीं शो करेगी। कहने का अर्थ है कि आपकी ये जो रिवर है, ये रिवर इस साल, इस रिवर का क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, इसमें पानी कहां तक भरा हुआ है, इसमें ये पानी भरा हुआ है।
तो आपको दिख रहा है कि आज के दिन ये रिवर ऐसी दिख रही है, इसका क्रॉस सेक्शन ऐसा दिख रहा है। हो सकता है कुछ समय बाद अब ये रिवर अपना क्रॉस सेक्शन ऐसा दिखा दे। हो सकता है कुछ समय बाद अब कुछ मटेरियल यहाँ फिल हो गया तो अब ये ऐसा दिखा दे। तो इसके अंदर चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन ये चेंजिंग चेंजेस होंगे इनके परमानेंट बैंक्स के अंदर ही। हमेशा जरूरी नहीं है कि रिवर जो है उसके अंदर पूरा पानी भरा हुआ ही निकले, हमेशा जरूरी नहीं है कि पानी उसमें हमेशा भरा हुआ ही चले। तो हो सकता है वाटर किसी सीजन के दौरान सिर्फ इतना चला, ड्राई सीजन के दौरान, जब रेनी सीजन आया बहुत ज़्यादा बारिश हुई तो आसपास के एरिया से वो पानी उस रिवर के अंदर कंट्रीब्यूट हुआ, तो उसके बाद उसका पानी जो है वो इंक्रीज करना शुरू हो गया। तो फ्लड स्टेज में वाटर जो है वो इस तरीके से शो हो सकता है। So the alignment of river channel, slope and river regime are relatively stable and show little variation from year to year, except that the river may migrate within its permanent banks, जिन्हें हम खादिर्स बोल देते हैं। The river is said to be stable. However, changes in bed and plan form of a stable river do take place, but these are very small. ये पूरी अंग्रेजी में भाई साहब कहना क्या चाह रहे हैं कि आप अगर टॉप व्यू से किसी रिवर को देखेंगे, आप एक साल, दो साल, चार साल बिल्कुल एकदम चांद पे चले गए। अब आप किसी रिवर को एकदम जूम करके फोकस करके देख रहे हैं कि इस रिवर में क्या-क्या चेंजेस हो गए हैं। तो टॉप व्यू से अगर देखेंगे तो किसी रिवर में अगर इस साल वो ऐसी दिखाई दे रही है तो अगले साल बहुत ही माइनर चेंज आएगा उसके प्लान फॉर्म के अंदर, या टॉप व्यू से जो चेंजेस देखेंगे बहुत ही नाम मात्र के चेंज आएंगे उसके अंदर। ये बात अलग है कि अगर उसके परमानेंट बैंक, परमानेंट बैंक मतलब इनसे बियॉन्ड वो पानी ज्यादातर नहीं शो करती है कि इससे बियॉन्ड पानी रिवर का नहीं जाएगा। इस तरीके से इस साल अगर रिवर का क्रॉस सेक्शन है और लेट से रिवर के अंदर सिर्फ इतना पानी बह रहा है और बारिश हो गई तो पानी जो है वो और ज्यादा बहना शुरू हो गया। तो अब इसका क्रॉस सेक्शन इस साल ऐसा था, अगले साल हो सकता है ऐसा हो जाए, उससे अगले साल हो सकता है ऐसा हो जाए। तो जो भी चेंजेस आएंगे ना रिवर के बेड के अंदर या उसके क्रॉस सेक्शन के अंदर, वो उसके परमानेंट बैंक्स के बीच में ही आएंगे, उसके बियॉन्ड जो है वो चेंजेस नहीं जाएंगे। तो ऐसी रिवर को बोल देते हैं कि वो स्टेबल रिवर है। उसके बाद बात करें दोस्तों तो आती है हमारे पास एग्रेडिंग रिवर्स। एग्रेडिंग रिवर्स जो है वो वो रिवर्स हैं जो बहुत ज्यादा सेडिमेंट लेकर के आती हैं। एक रिवर किसी पर्टिकुलर जगह पर एग्रेडिंग दिखने का मतलब है when the sediment load entering a river reach is greater than the sediment load leaving a river reach. जिस पर्टिकुलर रीजन में आप खड़े हैं, रिवर को ऑब्जर्व कर रहे हैं, अगर उस जगह ज्यादातर सेडिमेंट आकर के डिपॉजिट हो जाते हैं, उतने वहां से उठ करके नहीं जा रहे हैं जितने डिपॉजिट हो रहे हैं, तो उस पर्टिकुलर जगह पे आप उस रिवर को बोल देते हैं कि वो रिवर एग्रेडिंग नेचर का यहां पर शो कर रही है। अगर ज्यादातर पार्टिकल वहां से उठ करके जा रहे हैं एज कंपेयर टू जितने डिपॉजिट हो रहे हैं, तो उस जगह पे उस रिवर को आप बोल देंगे कि वो डिग्रेडिंग रिवर है। सो एग्रेडिंग वो रिवर्स जो डिपॉजिट ज्यादा कर रही है एज कंपेयर टू वहां से एक्सट्रैक्ट करना, और डिग्रेडिंग वो सारी जो एक्सट्रैक्ट ज्यादा कर रही है एज कंपेयर टू डिपॉजिट करना।
फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लासिफिकेशन आता है। पहला क्लासिफिकेशन था based on variation of discharge, second था स्टेबिलिटी के हिसाब से। अब तीसरे की बात करते हैं कि लोकेशन ऑफ द रिवर के हिसाब से। तो अगर माउंटेनियस रीजन के अंदर है कोई रिवर जहां से निकली है, स्नो से वो मेल्ट होकर के आ रही थी, वाटर जो है वो स्नो मेल्ट कर करके अलग अलग छोटी छोटी स्ट्रीम्स जो माउंटेन्स के बीच में होती हैं वो सब निकल करके अब रिवर फॉर्म कर रही है। तो अगर वो माउंटेनियस रीच के अंदर है तो अब उन्हें बोलेंगे माउंटेनियस रिवर। क्योंकि माउंटेनियस रिवर्स के केस में, माउंटेनियस रीजन्स के अंदर अगर हम बात करें तो वहां पर बोल्डर्स होते हैं। बोल्डर मतलब बहुत ही लार्ज साइज के पार्टिकल होंगे, पार्टिकल तो बोलेंगे उन्हें, लार्ज साइज के स्टोन्स कह लीजिए। अब उनके अंदर इतना ज्यादा इरोजन नहीं हो पाता। हाँ, रॉक्स भी कटती हैं, बहते हुए पानी से जो चट्टाने हैं वो भी कट जाती हैं, लेकिन इतना ज्यादा इरोजन नहीं शो होता है वहां पे। इसीलिए वाटर रिलेटिवली क्लियर होता है। जब माउंटेनियस रीजन में होता है वो रिलेटिवली क्लियर होता है। फिर जैसे जैसे बोल्डर फिर प्लेन रीजन में आएगा तो धीरे धीरे उसमें सेडिमेंट की क्वांटिटी बढ़ती चली जाएगी। सो, इसीलिए हम कहते हैं rivers in mountainous reaches are further divided into incised river and boulder rivers. Incised rivers have steep bed slope and high velocity of the flow. The bed and the banks of these rivers are made up of rocks and very large boulders, which are usually highly resistant to erosion. The sediments transported by an incised river is often different from that of the riverbed and comes from the catchment due to soil erosion. कहने का मतलब है कि जो इंसाइज्ड रिवर्स होती हैं वो ऐसी जगह से आ रही हैं जो रॉक्स के बीच में है, रॉक्स के थ्रू बहती हुई वो आ रही हैं। पहले रॉक्स के ऊपर आएंगी, फिर नीचे बोल्डर्स होंगे वहां पे आएंगी, फिर उसके बाद प्लेन्स में जाएंगी आगे। तो इंसाइज्ड रिवर्स जो हैं क्योंकि माउंटेन के ऊपर से आ रही हैं तो बहुत ज़्यादा स्लोप है वहां पर और बहुत तेज़ वेलोसिटी से वो वाटर फ्लो करके आएगा। The bed and sides of boulder river consist of a mixture of boulder, gravel, shingle and sand. तो कहने का अर्थ था कि ये आपका माउंटेन था, यहाँ पर इंसाइज्ड रिवर बन रही है और यहाँ पर थे बोल्डर्स, ग्रेवल, शिंगल, इस तरीके से कुछ। तो यहाँ पे आके बोल्डर स्टेज में वो आ जाती है और फिर उसके बाद प्लेन वाले रीजन की तरफ वो बह जाएगी आगे। Rivers in flood plain, after the boulder stage, सबसे पहले इंसाइज्ड रिवर आई, फिर बोल्डर आई, फिर उसके बाद अब फ्लड प्लेन के अंदर आ रही है। यहाँ पर रिवर जो है वो प्लेन्स के अंदर एंटर हो जाती है। जैसे ही वो प्लेन के अंदर एंटर हो जाएगी तो खूब सारे सेडिमेंट्स अपने साथ लेकर के जाएगी। तो अब उसके क्रॉस सेक्शन के अंदर, रिवर का जो क्रॉस सेक्शन है उसके अंदर चेंजेस आते रहेंगे over a period of time. तो ये रिवर्स इन फ्लड प्लेन। उसके बाद रिवर जो है वो डेल्टा रीजन के अंदर जाएगी, जहां पर सी में जाने से पहले अगर हम बात करें एक रिवर की, और रिवर को साइड से अगर आप ऑब्जर्व करते हैं, आप अगर पूरे साइड से देख रहे हैं सारी जो चीजें हो रही हैं कि यहाँ पर माउंटेन से रिवर चली, इंसाइज रिवर फॉर्म में चली, फिर उसके बाद बोल्डर स्टेज में आ गई, फिर फ्लड प्लेन्स में आ गई और आगे बहती बहती इस तरीके से चली जा रही थी। यहाँ पर था सी, तो जब सी के पास पहुंचती है, सी पे हम क्या बोलते हैं कि यहां पर मीन सी लेवल है, या फिर ये कह लीजिए कि एलिवेशन जीरो है, एकदम जीरो लेवल पे आ जाता है। जब वो वाटर फ्लो करता करता माउंटेन से सी के पास तक पहुंचता है तो यहां पर स्लोप बहुत कम हो जाता है, यहां पर स्लोप बहुत कम हो जाता है। तो जो भी सेडिमेंट्स, जो भी पार्टिकल अपने साथ रिवर लेकर के आई थी वो यहां ला करके डिपॉजिट करना शुरू कर देती है। जब वो रिवर इस तरीके से बह करके आ रही थी और अपने सेडिमेंट को कुछ को यहाँ ला करके छोड़ दिया, तो अब पानी ने अपना रास्ता इधर चेंज कर लिया, फिर कुछ सेडिमेंट यहाँ आ गए, पानी ने इस तरफ से रास्ता चूज कर लिया, एंड सो ऑन। तो अलग अलग पानी की स्ट्रीम बनती चली जाती है और उनके बीच में सेडिमेंट्स डिपॉजिट होते चले जाते हैं, जिन्हें हम डेल्टास बोल देते हैं। तो डेल्टा रीजन के अंदर सेडिमेंट्स आकर के डिपॉजिट हुए। उसके बाद आता है टाइडल रीजन। टाइडल रीजन के अंदर क्या होता है? टाइडल रीजन के अंदर आप यूं मान लीजिए कि ये रिवर जा रही थी सी की तरफ, ये रिवर जा रही थी सी की तरफ। अब ये सी है आपका यहां पर। अब कुछ दूर ये रिवर जो है वो सी के अंदर ट्रेवल कर रही है, कुछ दूर ये रिवर जो है सी के अंदर ट्रेवल कर रही है, इसका पानी बहता बहता ऐसे सी के अंदर जा रहा है। और ऐसा भी हो सकता है, ऑपोजिट भी हो सकता है कि जब इसका पानी सी के अंदर जा रहा था तो सी का पानी भी ट्रेवल करके कुछ दूर तक इस रिवर के अंदर आ जाएगा, जिसकी वजह से ये वाले रिवर का रीजन जो है यहाँ पे आपको सैलिनिटी भी देखने को मिलेगी, या फिर सी वाटर जैसा टेस्ट जो है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ऐसी रिवर्स जो कि जिनके अंदर टाइड इस तरफ भी आ सकती है और इनका पानी भी आगे जाकर के कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है सी के अंदर, तो इन्हें बोल देते हैं टाइडल रिवर्स। तो सारी ही सारी रिवर्स जो कि पेरेनियल हैं या जिनका डिस्चार्ज अच्छा है वो अल्टीमेटली जा करके मिलेंगी तो सी के अंदर ही, वो अल्टीमेटली सी के अंदर तो मिलती ही हैं। और टाइडल वाली रिवर जो है वो जब मिल रही है तब उसका डिस्चार्ज जो है वो थोड़ा बहुत इंटरचेंज जो हो रहा है सी के साथ, उसे टाइडल रिवर कह देते हैं। So based on the location of reach of river, सबसे पहले माउंटेन्स में गई, माउंटेन्स में इंसाइज रिवर, फिर उसके बाद बोल्डर, फिर प्लेन रीजन, फिर डेल्टा रीजन, फिर उसके बाद टाइडल, टाइडल फॉर्म के अंदर वो सी के साथ मिक्सअप हो गई। नेक्स्ट क्राइटेरिया की बात करते हैं। नेक्स्ट क्राइटेरिया हमारा आता है based on the plan form. Plan form मतलब टॉप व्यू से अगर हम देखेंगे तो कैसा दिखेगा। तो टॉप व्यू से एक हो सकता है कि रिवर हमें एकदम स्ट्रेट दिखे। आपने एक ऐसी रिवर देखी जो टॉप व्यू से देखने पर एकदम स्ट्रेट दिख रही है, तो स्ट्रेट रिवर बोल देंगे। लेकिन एल्यूवियल रिवर्स जो होती हैं, जो अपने साथ खूब सारा सेडिमेंट लेकर के आती हैं, पॉसिबल ही नहीं है कि वो सीधी सीधी चल लें। वो क्या करेंगे, यहां से सेडिमेंट लेकर के आई, कुछ रास्ते में डिपॉजिट करती हुई चली गई। अब पानी को जैसे जैसे दिक्कत होगी मूव करने में, अब वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगा, फिर यहाँ कोई सेडिमेंट डिपॉजिट हो गया, फिर डायरेक्शन चेंज कर लेगा, एंड सो ऑन। तो जैसे जैसे सेडिमेंट्स डिपॉजिट होते चले जाएंगे और इरोड होते चले जाएंगे, वैसे वैसे वहां पर नया रास्ता बनता चलेगा।
नेक्स्ट आती है मिएंडरिंग रिवर्स, जो मिएंडर करते हुए चलती हैं, जो इस तरीके से बल खाती हुई चलती हैं, ऐसे समझ लीजिए आप। तो इनके अंदर क्या होगा, जैसे रिवर का पानी इस तरीके से आ रहा था, अब ये रिवर का पानी इस डायरेक्शन में चल रहा था तो यहाँ का मटेरियल इरोड करेगा, यहाँ पर इरोजन क्रिएट करेगा। अब यहाँ इतना इसका इंपैक्ट नहीं है तो यहाँ डिपॉजिट कर दिया कुछ मटेरियल, फिर उसके बाद आगे बढ़ा, अब यहाँ पे इरोजन करेगा, यहाँ कुछ डिपॉजिट कर देगा, फिर आगे चलेगा, फिर यहाँ पे इरोजन कर देगा, यहाँ कुछ डिपॉजिट कर देगा, एंड सो ऑन। तो इस तरीके से ये अपना वेरिएशन दिखाता हुआ चलेगा। एक तरफ कर्वेचर ऐसा आया, दूसरी तरफ कर्वेचर हमारा ऐसा आया, तो कर्वेचर के अंदर भी चेंजेस वो हमें दिखाता चलेगा। कुछ पोर्शन रिवर का इन कर्व्स के बीच में ऐसा आ जाता है जो स्ट्रेट होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्रॉसिंग बोलते हैं। कुछ पोर्शन इस मिएंडरिंग रिवर का ऐसा आ जाता है जो इन कर्व्स के बीच में स्ट्रेट होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रॉसिंग कहते हैं। नेक्स्ट टाइप आता है रिवर का ब्रेडेड रिवर। ब्रेड्स, जैसे आपने देखा होगा ना कई जमाइका से, जिम्बाब्वे से, या फिर आपने ऐसे देखे होंगे अफ्रीका से जो भी होते हैं जो लोग, वो ब्रेड्स के बड़े शौक शौकीन होते हैं, जो बालों में भी बनाते हैं ना ऐसे, तो उनका बालों का डिज़ाइन कुछ ऐसा सा होता है, क्या बोलते हैं आप उनको हिंदी में? Sorry I am not so familiar with these words. बहुत सारी चोटियां बना लेते हैं जो बालों के अंदर, तो वैसा ही कुछ ब्रेडेड रिवर, बहुत सारी ब्रेड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो ब्रेडेड रिवर के अंदर क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा सेडिमेंट्स आकर के डिपॉजिट हुए, सेडिमेंट यहाँ डिपॉजिट हो गए तो यहाँ से यहाँ अलग रास्ते बन गए, फिर यहाँ सेडिमेंट डिपॉजिट हो गए, यहाँ से यहाँ रास्ते बन गए। तो इस तरीके से बहुत सारे सेडिमेंट्स जो हैं वो ला करके डिपॉजिट कर रहे हैं, छोटे छोटे सॉइल के आइलैंड बनते चले जा रहे हैं, तो इसको बोल देते हैं कि ये हमारी ब्रेडेड रिवर है। When a river flows into two or more channel around the alluvial islands, ये alluvial islands बनते चले जा रहे हैं और इनके आसपास छोटे छोटे चैनल्स के थ्रू वो फ्लो करता चला जा रहा है, तो इसे बोल देते हैं कि ये ब्रेडेड रिवर है, ये ब्रेडेड रिवर है। तो ये सारी बातें हो गई हमारी रिवर्स के क्लासिफिकेशन की। इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस काम काम की बातें याद रखनी है। क्वेश्चन अब तक एग्जाम में कैसे आए हुए हैं कि ऐसी कौन सी रिवर होती है जो जितना सेडिमेंट लेकर के आ रही है उससे ज़्यादा वहाँ से उठा करके जा रही है, तो डिग्रेडिंग रिवर हो गई, जितना डिपॉजिट कर रही है उससे ज़्यादा वहाँ से इरोड कर रही है, तो डिग्रेडिंग। एग्रेडिंग जो ज़्यादा डिपॉजिट करे और कम लेकर के जाए वहाँ से। तो इस तरीके की डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। दोबारा से सुन लीजिए अलग अलग टाइप्स ऑफ रिवर या रिवर्स के classification. On the basis of their discharge, perennial हो सकती हैं, हमेशा फ्लो करने वाली, यानी कि स्नो के थ्रू उनका पानी आएगा, स्नो जो है वो फीड कर रहा है, वाटर उनको प्रोवाइड कर रहा है।
नॉन पेरिनियल रिवर जो बारिश का पानी ज़्यादातर कंट्रीब्यूट करता है उसके अंदर, इसीलिए जब बारिश ज़्यादा होगी तो वो ज़्यादा बहेगी, नहीं होगी तो नहीं बहेगी। तीसरी आती है फ्लैशी रिवर। आज किसी कैचमेंट एरिया के अंदर बारिश हुई तो इंस्टेंटली वो डिस्चार्ज शो कर देगी और एक दो दिन के अंदर गायब हो जाएगा। वर्जिन रिवर्स, ऐसी रिवर्स जो जैसे जैसे एरिड रीजन में जाती हैं, शुष्क रीजन में जाती हैं, वैसे वैसे वहां पर जाते जाते सूख जाएंगी, वो इवेपोरेशन ज़्यादा हो जाएगा, परकोलेशन ज़्यादा हो जाएगा, लॉसेज ज़्यादा हो जाते हैं। On the basis of stability, stable river वो रिवर्स जो अपने परमानेंट बैंक्स के बीच में ही चेंजेस शो करें, उसके बियॉन्ड चेंजेस ना शो करें। फिर उसके बाद एग्रेडिंग, जो ज़्यादा डिपॉजिट कर रही हैं एज कंपेयर टू वहाँ से उठा रही हैं। डिग्रेडिंग, जो ज़्यादा इरोजन करवा रही है, स्काउरिंग ज़्यादा करा रही है एज कंपेयर टू सिल्टिंग। फिर based on the location, incision, incised rivers आती हैं हमारे पास जो माउंटेन्स के अंदर रॉक्स के थ्रू बह के आ रही हैं, फिर बोल्डर रीजन में आ जाती हैं, फिर फ्लड प्लेन्स में आ जाती हैं, फिर डेल्टा में चली जाती हैं और फिर टाइडल जोन के अंदर चली जाती हैं। तो ये on the basis of their location rivers को हमने बताया। फिर on the basis of plan form, top view के हिसाब से स्ट्रेट हो सकती है, मिएंडर करती हुई हो सकती है और ब्रेडेड हो सकती है। ये सारी बातें हो गई। What are the types of rivers, rivers के टाइप्स हमने देख लिए यहाँ पर। अब बात करते हैं river training. What is river training और इसके क्या क्या एस्पेक्ट्स हैं। River ट्रेनिंग की अगर हम बात करें तो हम रिवर को ट्रेन कर रहे हैं। जैसे आप बात करते हैं ना कि आप स्विमिंग करते हैं तो स्विमिंग की ट्रेनिंग कर रहे हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आप पढ़ाई के लिए भी एग्जाम की ट्रेनिंग कर रहे हैं, आप एग्जाम की ट्रेनिंग कर रहे हैं कि किस तरीके से आप अपने आप को, अपने नॉलेज को चैनलाइज करें कि आपके एग्जाम में वो हेल्पफुल हो। आप जिम जाते हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आप ट्रेनिंग कर रहे हैं, अपने बॉडी को ट्रेन कर रहे हैं कि कैसे वो हेल्दी रहे और आपके बॉडी के अंदर स्ट्रेंथ मेंटेन रहे। वैसे ही रिवर जो है उसकी ट्रेनिंग कर रहे हैं, रिवर को हम अलाइन कर रहे हैं। रिवर को आप ये कह लीजिए कि हम हमारे अकॉर्डिंग कैसे हम रिवर के अंदर क्या क्या चेंजेस कर दें जिससे कि हमें बहुत सारे फायदे हो जाएं, बहुत सारे एडवांटेज हो जाएं। जैसे कि फ्लड प्रोटेक्शन। फ्लड प्रोटेक्शन का मतलब है कि पुराने ज़माने में आपने सुना होगा, अभी भी होता ही है, लेकिन पुराने ज़माने में ऐसा ज़्यादा होता था कि बाढ़ से लोग जो हैं हर साल कहीं ना कहीं डर बना रहता था कि अगर बाढ़ आ गई तो नुकसान हो जाएगा, लोग मारे जाएंगे। पुराने ज़माने के कंपैरिजन में अब ये चीज़ें हमने काफ़ी कंट्रोल कर ली हैं कि जहाँ जहाँ पर चांसेस होते हैं फ्लड आने के, वहाँ हमने पहले से ही ऐसे प्रिवेंशन मेजर ले लिए जिसकी वजह से या तो फ्लड आई नहीं, अगर फ्लड आएगी भी तो उस पानी को हमें किस तरीके से, किस रूट से वहाँ से लेके जाना है जिससे जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं, जो या वहाँ की वेजिटेशन या फिर एग्रीकल्चर है या फिर जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो इतना इम्पैक्ट ना हो उस फ्लड से। तो फ्लड प्रोटेक्शन के अंदर हम क्या करते हैं, अलग अलग एम्बैंकमेंट्स बना देते हैं, बॉर्डर्स बना देते हैं, लीव्स बना देते हैं, तटबंध बना देते हैं, जिनकी मदद से पानी को उसके वो पानी उससे ऊपर क्रॉस नहीं कर पाएगा और एक साइड का एरिया हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं कि कहीं पर एम्बैंकमेंट बना दी, अब पानी उससे पार नहीं जाएगा, वहीं पर रुक जाएगा। तो एम्बैंकमेंट्स जैसे स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं जिससे हम फ्लड से प्रोटेक्ट कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर एरिया को।
Increasing discharge capacity of natural channels. आपने क्या किया, ड्रेजिंग कर दी। एक होता है एक्सकेवेट करना, तो एक्सकेवेट तो करते हैं सॉइल के ऊपर हम, कि ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर एक्सकेवेशन कर रहे हैं। एक होता है ड्रेज करना, तो dredging is basically excavation under water. पानी के नीचे आप क्या कर रहे हैं, कोई रिवर थी वो पहले इतनी गहरी नहीं थी तो इतना पानी नहीं होल्ड कर पा रही थी या इतना पानी नहीं ट्रेवल करवा पा रही थी। अब आपने क्या किया, इसकी ड्रेजिंग करा दी, इसको और ज़्यादा आपने एक्सकेवेट करवा लिया, तो अब ये और ज़्यादा वाटर अपने साथ होल्ड करके लेके जा सकती हैं। तो हम जो नेचुरल चैनल्स हैं, रिवर्स हैं, उनकी ड्रेजिंग कर सकते हैं, उन, उन्हें और गहरा कर सकते हैं, जिससे वो ज़्यादा पानी अपने साथ लेकर के जाए, जिससे कि आसपास के एरिया को वो डुबोएगा नहीं। नेक्स्ट अब बात आती है प्रोविजन ऑफ एस्केप्स और diversion from the main channel into auxiliary channels for excess water in main channel. ऐसी चैनल्स बना दें हम, ऐसी Canals बना दें हम, या ऐसे रिवर के ही रास्ते बना दें, स्ट्रीम्स बना दें कि कभी अगर रिवर के अंदर ज़्यादा डिस्चार्ज आया तो वो एक्सेस वाला डिस्चार्ज जो आसपास के एरिया को डुबो देता, बाढ़ ला देता वहां पे, तो वो एक्सेस वाला जो पानी है उसको हम डाइवर्ट कर दें उस पर्टिकुलर रास्ते से। तो ये सारे प्रोविजन जो रिवर ट्रेनिंग के हैं वो क्या फोकस करेंगे, वो फोकस करेंगे इस बात पे कि वो एरिया फ्लड से प्रोटेक्टेड रहे। ये पहली बात हो गई। दूसरी बात रिवर ट्रेनिंग से रिलेटेड जो हमारी है वो है नेविगेशन। नेविगेशन को हम ट्रेनिंग फॉर डेप्थ भी बोलते हैं या फिर लो वाटर ट्रेनिंग भी बोलते हैं। तो आप ये कोशिश करेंगे, जैसे हमारे इंडिया के अंदर क्योंकि इतना ज़्यादा पानी है नहीं और हर जगह पर इतनी सारी रिवर्स नहीं है, वैसे एज कंपेयर टू बाकी कंट्रीज देखें तो हमारे देश में अच्छी खासी रिवर है, अच्छा खासा पानी है, लेकिन अगर हमारे देश को ही कंपेयर करें हम कितनी रिवर्स है एज कंपेयर टू कितना एरिया है हमारी कंट्री का, तो उसके हिसाब से इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है ये ट्रेंड कि हम रिवर्स के थ्रू नेविगेशन करें या रिवर्स के थ्रू ट्रेवल करें एक जगह से दूसरी जगह। तो जब आप रिवर के थ्रू ट्रेवल करना चाहेंगे, नेविगेट करना चाहेंगे, तो उस केस में आपको ये चाहिए होगा कि उस रिवर के अंदर सफिशिएंट डेप्थ अवेलेबल हो एट ऑल द सेक्शन. जिस रास्ते से आप जा रहे हैं उस पूरे रास्ते के अंदर sufficient depth of water available हो, ताकि जिस वेसल से या जिस शिप से, जिस क्रूज से या जो भी आप वाटर वाला जो व्हीकल यूज कर रहे हैं उससे जब आप जाएं तो sufficient depth of water available हो, ताकि वो आपका व्हीकल पानी के अंदर आराम से चल पाए। तो इसके लिए हमें इंश्योर करना होगा कि हम उस रिवर को ट्रेन करें डेप्थ के लिए, हम उस रिवर को ट्रेन करें डेप्थ के लिए, एक्सकेवेट कर दें उसके अंदर या ड्रेजिंग कर दें, जिससे कि वहां पर वो इजीली मूवमेंट हम कर पाए, नेविगेशन हमारा इजी हो पाए उसके अंदर। Sharp curves are eliminated to make ships move smoothly, कि जो भी शार्प कर्व होते हैं, अब हमारी गाड़ी की तरह नहीं होती है ना शिप की, एकदम से स्टीयर कर दिया तो एकदम से टर्न कर जाएगी जैसे करवाना है आपको। तो जब रिवर के अंदर अगर कोई शिप चल रही है तो उस केस में हमें शार्प टर्न्स जहां पर भी होंगे उनको हमें हटाना होगा, रिलेटिवली स्ट्रेट अलाइनमेंट ज्यादा रखना होगा हमें उसके अंदर। ये हो गया second purpose navigation, river training का सेकंड पर्पस आ गया। तीसरा पर्पस आता है सेडिमेंट को कंट्रोल करना।
जिसे हम मीन वाटर ट्रेनिंग के नाम से भी जानते हैं या ट्रेनिंग फॉर सेडिमेंट के नाम से भी हम जानते हैं। तो इस केस में हम ये कोशिश करेंगे कि सेडिमेंट्स ना तो बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो आके और ना ही कहीं से एक्सक्यूज मी, ना तो बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो और ना बहुत ज़्यादा स्काउरिंग हो, बहुत ज़्यादा वहाँ से हट करके जाएं। तो ये सेडिमेंट कंट्रोल के लिए भी हम रिवर ट्रेनिंग करते हैं। नेक्स्ट एस्पेक्ट आता है कि फ्लो को गाइड करना। फ्लो को गाइड करना, फ्लो को गाइड करने का मतलब क्या कि जैसे ट्रैफिक पुलिसमैन जब ट्रैफिक सिग्नल्स वर्क नहीं करते हैं तो वो गाइड करते हैं ना फ्लो को, आप इधर चले जाएं, आप अब आप रुक जाएं, तो वो गाइड कर रहे हैं फ्लो को। वैसे ही हम रिवर के फ्लो को गाइड करेंगे कि रिवर का फ्लो, जब रिवर का पानी आ रहा था तो कुछ कैनाल में चले जाओ, कुछ सीधे चले जाओ, एक्सेस वाटर आ रहा है तो उसको हमने एक्सेस चैनल्स के अंदर डाल दिया। तो ये सब हम प्रोविजंस वहां पर रखते हैं, हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जिससे कि हम रिवर के फ्लो को गाइड कर सकें और उसे रेगुलेट कर सकें। तो ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आ जाता है रिवर ट्रेनिंग का। अब गाइड कैसे करेंगे, वो हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर क्या होते हैं, कैनाल हेडवर्क्स क्या होते हैं, ये अपने आप में एक अलग चैप्टर है, उस पर भी बात करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितना पढ़ा है उससे रिलेटेड क्या बनते हैं। Aggrading rivers are the rivers that are, ऐसी रिवर्स एग्रेडिंग तब बोलेंगे जो ज्यादा डिपॉजिट कर रही है आकर के, सिल्टिंग ज्यादा शो कर रही है, और जो स्काउरिंग ज्यादा शो करेंगी वो डिग्रेडिंग रिवर्स कहलाएंगी। जो स्काउरिंग ज्यादा शो करेगी वो डिग्रेडिंग रिवर्स होंगी। Next question, the main cause of meandering is due to, जो मिएंडरिंग होती है कि बार बार रिवर जो है वो अपने रास्ते चेंज कर लेती है, कर्व्स बनाती है, तो मिएंडरिंग का मेन कारण क्या है? Extra turbulence generated by the excess of river sediment during the floods. जो भी सेडिमेंट्स आया, कुछ सेडिमेंट अब अब यहाँ आके डिपॉजिट हो गया, यहाँ से स्काउरिंग हो गई, फिर कुछ सेडिमेंट जो है वो यहाँ आके डिपॉजिट हो गया, यहाँ से स्काउरिंग हो गई, इनके कारण मिएंडरिंग ऑफ रिवर हो रही है। अब आते हैं कैनाल के ऊपर। अब बात करेंगे कैनाल के ऊपर। कैनाल क्या है ऑलरेडी हम जानते हैं, कैसा चैनल है जिसके थ्रू रिवर से पानी लेकर के आ रहे हैं ताकि हम फील्ड्स तक पहुंचा पाएं। जनरली ट्रेपेजॉइडल सेक्शन होता है। कैनाल के टाइप्स पे आ जाते हैं, कैनाल के कौन कौन से टाइप होते हैं। एक ऐसी कैनाल जिसके अंदर हमेशा पानी बहता रहेगा उसे हम बोलते हैं permanent canal. Permanent canal has a continuous source of water supply. Such canals are also called as perennial canals. ऐसी कैनाल जो डायरेक्टली रिवर से अपना डिस्चार्ज ले रही है, रिवर भी कौन सी वाली, पेरिनियल रिवर जो हमेशा बहेगी, जिसमें हमेशा डिस्चार्ज रहेगा। तो ऐसी कैनाल जो हमेशा बहती हुई चलेगी तो वो परमानेंट कैनाल कहलाएगी। Inundation canal, inundation canal वो कैनाल है जैसे ये आपकी मेन रिवर जा रही थी, जब भी इसके अंदर एक्सेस डिस्चार्ज आ जाएगा, फ्लड डिस्चार्ज आ जाएगा, बहुत ज़्यादा पानी आ गया रिवर में, तो वो पानी एक्स्ट्रा वाला पानी इस कैनाल में डाल दिया ताकि तुम एक्स्ट्रा पानी को कहीं और ले जाओ, इस आसपास के एरिया को मत डुबाना। एक्सेस वाटर जो भी आया इस कैनाल में दिया और ये कैनाल ले जाएगी, एक्सेस वाटर को वहां से ले जाएगी, तो इसे बोलते हैं Inundation Canal. जो एक्सेस वाला पानी होता है उसको ये ले जाती है।
Canal को on the basis of their function, पहला हमने बोला कि on the basis of nature of water supply, कि Canal के अंदर नेचर ऑफ वाटर सप्लाई क्या था, रिवर का था या फिर आप ये कह लीजिए जो एक्स्ट्रा पानी था वो दिया गया है इसमें। So on the basis of nature of source of water supply हमने Canal को बनाया। दूसरा है हमारे पास on the basis of function. Function काम क्या है उस Canal का, क्यों बना रहे हैं आप उसे, क्या उस Canal को आप खेती करने के लिए बना रहे हैं, एग्रीकल्चर के लिए बना रहे हैं, IRRIGATION पर्पसेज के लिए बना रहे हैं, क्या उस Canal को आप इसलिए बना रहे हैं जिससे कि नेविगेशन आसान हो पाए, पानी के थ्रू आप ट्रेवल कर पाए, नेविगेट कर पाए, क्या इस पर्पज के लिए बना रहे हैं? क्या उस Canal को बनाने का मेन कारण आपका, मेन पर्पज आपका ये है कि आप पावर जनरेट कर पाए, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट पाए कर पाए, तो उसको बोलेंगे पावर Canal. हाँ, ये बात अलग है कि जो पावर Canals हैं उनके पानी को भी बाद में अलग अलग पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं हम, लेकिन मेन मेन हमारा ऑब्जेक्ट क्या था, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव था पावर जनरेट करना, तो उस Canal को बोलेंगे पावर Canal. फिर उसके बाद एक एक ऐसी Canal जिसका काम सिर्फ ये है कि किसी दूसरी Canal में जा करके कुछ डिस्चार्ज ऐड कर दो, उसे फीड कर दो, उसे कुछ डिस्चार्ज फीड कर दो ले जा करके, तो उसे बोलते हैं फीडर Canal. फीड करना मतलब जैसे हमारे माता पिता हमें फीड करते हैं, हमें खाना खिलाते हैं, तो फीड करना वैसे ही कोई एक Canal जा करके फीड कर रही है किसी और Canal को, उसका डिस्चार्ज इंक्रीज कर रही है, तो उसे फीडर Canal बोल देते हैं। तो ये थे on the basis of their function. पहले क्राइटेरिया हमने on the basis of their source of water supply, दूसरा on the basis of their function. अब बात करें Canal के टाइप्स, सॉरी Canal के लेआउट की बात करते हैं। Canal के लेआउट की अगर हम बात करें तो Canal का लेआउट कुछ इस प्रकार से रहेगा। अब आप पूरा एरिया इमेजिन करके चलिएगा कि पूरा एरिया हम कैसे बना रहे हैं। पूरा एरिया कुछ इस प्रकार से बना कि यहां से जा रही थी रिवर, ये यहां से ऐसे रिवर जा रही थी। अब एक रिवर और फिर उससे हजारों किलोमीटर दूर कोई दूसरी रिवर होगी या कुछ सौ किलोमीटर दूर भी हो सकती है, कैसा भी एग्जाम्पल मान लीजिए, आप मान लीजिए हजार किलोमीटर दूर। तो एक रिवर अगर ऐसे फ्लो कर रही थी, अब रिवर माउंटेन से चलेगी और सी की तरफ जाएगी, यहाँ पे भी माउंटेन से चलेगी, सी की तरफ जाएगी। रिवर कहाँ एग्जिस्ट करती है? रिवर डिप्रेशन में एग्जिस्ट करती है, गड्ढे में चलती है ना, बाकी एरिया रिवर से ऊंचे होते हैं, रिवर डिप्रेशन में चलती है। अब रिवर जो है वो यहाँ से चली यहाँ तक। अब इस पॉइंट के एलिवेशन में और इस पॉइंट के एलिवेशन में भी तो डिफरेंस है ना, तभी तो पानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक फ्लो कर रहा है। अब अगर इस पॉइंट को कंपेयर करेंगे आप, यहाँ पर रिवर में जो पानी लिया हमने, और अब इस पानी को अगर मैं ऐसे लेकर के आ रहा हूं इस रास्ते से, तो ऑब्वियसली इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में ये वाला पॉइंट जो है, ये वाला पॉइंट भी नीचा रहेगा, इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में ये वाला पॉइंट भी नीचे रहेगा, तभी तो वाटर यहाँ से यहाँ फ्लो करेगा। लेकिन ये लाइन है वाटर शेड लाइन, ये वाली लाइन कौन सी है? Water shed line. Water shed line कौन सी लाइन होती है? अगर किसी भी एरिया के अंदर हम सारे जो टॉप मोस्ट पॉइंट होते हैं, लेट से ये कोई एक ऐसा एरिया था, इस तरीके से कुछ एरिया था हमारे पास। अब आप इसमें जितनी मर्जी लाइंस ड्रॉ कर लीजिए, these lines just depict कि यहाँ एज कंपेयर टू ये एंड्स जो हैं, ये वाला एरिया थोड़ा ऊंचा है, ये वाला एरिया थोड़ा ऊंचा है। अब यहाँ से वो रिवर जा रही थी, अब हम इस रिवर के अंदर यहाँ से पानी एक्सट्रैक्ट करके अब उस पानी को इस लाइन के अलोंग ले आए, अब उस पानी को यहाँ पर फ्लो करवा रहे हैं। अपर रीचेज के अंदर पानी को हम लेकर के आ गए कहाँ पर, एरिया हमारा जो लैंड था उसके एकदम टॉप के ऊपर लेकर के आ गए। अब इसके अलोंग फ्लो करवाएंगे, इसके अलोंग हमने कैनाल बना ली। अब ये कैनाल के अंदर जो पानी आएगा ये मेन कैनाल, फिर मेन कैनाल से आगे फर्दर इसकी जो ब्रांचेज हैं या फिर डिस्ट्रीब्यूटरीज हैं उनके अंदर पानी पहुंचाएंगे हम। तो टॉप मोस्ट रीचेज के अंदर, ऊपर की रीचेज के अंदर ही हमने पानी को इस लाइन के अलोंग ले आए और अब हम इससे सर्व कर पाएंगे इस डायरेक्शन में भी, इस डायरेक्शन में भी, क्योंकि हम एक रिज लाइन के अलोंग चल रहे हैं, ऐसी लाइन के अलोंग चल रहे हैं जो ऊंची है। आप इस ओवरऑल एरिया को भी कुछ इस प्रकार से देखिएगा कि यहाँ से ऐसे ये वाला एरिया उठा हुआ है, यहाँ से ऐसे ये वाला एरिया ऊपर की तरफ उठा हुआ है, इस तरफ से भी देखेंगे तो ऐसे उठा हुआ है, लेकिन ये वाला पॉइंट इस पॉइंट से ऊंचा था तो इसलिए यहाँ से पानी हम इस पे लेके आए। अब हमारा एरिया कुछ ऐसा था, अब वहां से पानी इसके ऊपर लेके आए, अब यहाँ से पानी दोनों डायरेक्शन के अंदर, जिस भी डायरेक्शन में हम चाहते हैं उस डायरेक्शन में डाइवर्ट कर सकते हैं। तो पहले मेन कैनाल इस लाइन के अलोंग चल रही है, रिज लाइन के अलोंग या वाटरशेड लाइन के अलोंग, फिर इसकी ब्रांच आएगी, फिर ब्रांच से further major distributary, minor distributary, water courses and so on, इस तरीके से आगे पानी को डिस्ट्रीब्यूट करता रहेगा। अब क्योंकि एरिया कुछ इस प्रकार का है, जब भी इस एरिया के अंदर बारिश आएगी तो जो इस तरफ बारिश आएगी वो इस तरफ का पानी ऐसे बह करके इस रिवर में कंट्रीब्यूट कर देगा, इस तरफ का पानी बह करके ऐसे इस रिवर के अंदर डिस्चार्ज को कंट्रीब्यूट कर देगा, तो वो भी चलता रहता है। ओवरऑल Canals का लेआउट कुछ इस प्रकार से है। सबसे पहले मेन कैनाल, फिर ब्रांच, फिर उसके बाद मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी और फिर वाटर कोर्सेज आ जाते हैं। मेन कैनाल जो अपना पानी लेती है वो डायरेक्टली रिवर से ही लेती है। ब्रांच कैनाल जो पानी लेगी वो मेन कैनाल से लेगी। मेन कैनाल से डायरेक्ट IRRIGATION नहीं करते हम। मेन कैनाल का काम यही है कि ये मेन है, ये बाकी सारी छोटी छोटी Canals बनाएंगी आगे जा करके, या छोटी छोटी Canals जो हैं जैसे ब्रांच हो गई, डिस्ट्रीब्यूटरीज हो गई, इन तक पानी पहुंचाना इसका काम है। तो मेन ब्रांच से रेयरली ही कोई केस में IRRIGATION होता है डायरेक्ट वाला, कोई पानी चुरा करके कर ले तो बात अलग है, अदरवाइज मेन कैनाल से डायरेक्ट IRRIGATION नहीं किया जाता है। फिर आती है ब्रांच या फिर ब्रांच कैनाल जिसको हम बोल देते हैं। तो ब्रांच Canals जो होती हैं ये फर्दर पानी ले जा करके देंगी, ये फीडर कैनाल होंगी किसके लिए, ये किसको फीड करेंगी, ये फीड करेंगी मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी को, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी को, उनको पानी दे रही हैं यहाँ पर। तो ऐसी Canals जिनका डिस्चार्ज 5 मीटर क्यूब पर सेकेंड से ज़्यादा है, तो उन्हें कह देते हैं कि वो ब्रांच CANAL है। फाइव मीटर क्यूब पर सेकेंड से ज़्यादा होती हैं, ब्रांच CANAL होती हैं। Next, large branches are rarely used for direct irrigation. However, outlets are provided on smaller branches for direct irrigation. अगर ब्रांच CANAL छोटी है तो उस केस में IRRIGATION इसके थ्रू किया जा सकता है कि वहां से पानी खेतों की तरफ डाइवर्ट किया जा सकता है, लेकिन इसके चांस भी बहुत कम होते हैं। बहुत जो छोटे वाली ब्रांचेज होती हैं उन्हीं के केस में ऐसा करते हैं, अदरवाइज डायरेक्ट IRRIGATION इससे भी नहीं होता है। फिर आती है मेजर डिस्ट्रीब्यूटरीज, या फिर जिसे सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटरी भी बोल देते हैं। इनके अंदर डिस्चार्ज पॉइंट टू फाइव से फाइव मीटर क्यूब पर सेकंड की रेट से चलता है। डिस्ट्रीब्यूटरी पानी देगी आगे जाकर के Water Course को, या फिर जो माइनर डिस्ट्रीब्यूटरीज होंगी उनको देगी। तो मेन CANAL ने ब्रांच CANAL को, CANAL को पानी दिया, ब्रांच ने आगे मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी को दिया, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी ने पानी के वो जो छोटे छोटे रास्ते जो कुछ इस प्रकार से दिखाई देते हैं, वाटर डिच कह लीजिए या जिसे आप Water Course बोल देते हैं, जो खेत के अंदर आपने ऐसे देखे होंगे, तो इन Water Course के अंदर पानी वो प्रोवाइड करेगी। फिर ये आप यहाँ पर छोटे छोटे गेट्स बना लेते हैं, यहाँ से पानी आया, इधर एक गेट लगा दिया, अब ये पानी और ये वाला गेट ओपन कर देंगे तो इस तरफ खेत में पानी पहुंच जाएगा। तो ये गेट्स या ये जो नक्काज होते हैं इनके थ्रू हम फील्ड के अंदर पानी जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। सो मेन से ब्रांच में, ब्रांच से मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी से Water Course या फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी में जाता है, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी से Water Course के अंदर जा सकता है। तो सिर्फ मेन CANAL और ब्रांच CANAL ये रेयरली IRRIGATION के लिए यूज की जाती है, डायरेक्ट IRRIGATION के लिए, मतलब डायरेक्ट फील्ड में पानी इनसे देने के लिए। अदरवाइज बाकी सारी ब्रांचेज जो हैं उनसे फील्ड तक पानी पहुंचाया जा सकता है, जैसे मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी से दे सकते हैं, माइनर से दे सकते हैं। Water Course ऑब्वियसली वो रास्ता है जिसके थ्रू पानी ट्रेवल करेगा खेत में। Point two five metre cube per second से कम रेट होता है किसके अंदर, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी के अंदर। Water Course एक ऐसा रास्ता जो कि CANAL से पानी लेकर के जा रहा है फील्ड तक जहां पर IRRIGATION होना है। So canal type on the basis of capacity and size, on the basis of their capacity and size, main canal, branch canal, major distributary, minor distributary and water course आ जाता है। फिर आते हैं CANAL आउटलेट के ऊपर। CANAL आउटलेट क्या है, पहले तो ये समझ लीजिए CANAL कहाँ पर है। आप यहाँ पर खड़े हैं, आपको अगर CANAL में नहाने जाना है तो आप कैसे जाएंगे, यहाँ से चलते चलते चले जाएंगे और यहाँ पर CANAL आ गई, अब इसके अंदर ऐसे जंप मार जाएंगे। तो आप इस CANAL को कहाँ से देख रहे हैं, साइड से देख रहे हैं। आप इस CANAL को साइड से देख रहे हैं, आप यहाँ से चढ़ के ऐसे जाएंगे और ये CANAL आ गई, इसके अंदर आप जंप मार लेंगे। तो ये CANAL है, साइड से देख रहे हैं। अब इस CANAL का पानी साइड से आप लेकर के आते हैं तो उसे बोलते हैं आउटलेट। जैसे आपको जो भी आपका फेवरेट ब्रांड है तो आप क्या कहते हैं, मैं आज ये चीज़ खरीदने जा रहा हूँ इस पर्टिकुलर ब्रांड के आउटलेट से।
तो वो ब्रांड अपनी मैन्युफैक्चरिंग से या अपनी ब्रांडिंग से जो प्रोडक्ट आपको सेल कर रहा है वो अपने आउटलेट पर लेकर के आ रहा है उसको, जिससे कि आप उसको वहाँ से रिसीव करते हैं या परचेज कर लेते हैं। तो आउटलेट इज बेसिकली कि वो CANAL का कहाँ पर जा करके आउटपुट मिल रहा है वाटर का, कहाँ से पानी बाहर आ रहा है, जिसके बाद आगे ये पानी Water Course के अंदर चला जाएगा यहाँ पर। सो CANAL आउटलेट वो पॉइंट है जहाँ से CANAL से पानी एग्जिट हो रहा है, बाहर निकल रहा है, Water Course की तरफ जा रहा है। So it is present at the junction of water course and the distributary. Water course और डिस्ट्रीब्यूटरी के जंक्शन पे क्या प्रेजेंट होता है? CANAL आउटलेट प्रेजेंट होता है। ये एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो मैसनरी स्ट्रक्चर है, मतलब ईंट से बना हुआ स्ट्रक्चर है। ईंट और जो आपका मसाला कह लीजिए या फिर ऐसे कह लीजिए कि आप मोर्टार और ब्रिक से बना हुआ ये स्ट्रक्चर है। An outlet is a masonry structure through which water is admitted from the distributary into a water course. It also acts as a discharge measuring device. Discharge भी यहाँ से हम मेजर कर सकते हैं। The discharge through an outlet is usually less than 0.85 meter cube per second. Thus, an outlet like a head regulator for water course. Outlet जो है वो एक तरीके से हेड रेगुलेटर है Water Course के लिए। यहाँ से Water Course निकलेगा आगे, तो ये रेगुलेट कर सकता है कितना पानी यहाँ से आ रहा है Water Course के अंदर। बेसिक सी बात इतनी है। तीन प्रकार के होते हैं, नॉन मॉड्यूलर, सेमी मॉड्यूलर और modular outlet. Non modular outlet कौन से होते हैं? Discharge capacity depends on the difference of water level in distributary and water course. अब ये तो आपकी डिस्ट्रीब्यूटरी, ये तो वो CANAL है जो जा रही है। अब इसके अंदर वाटर लेवल कितना है और फिर उस पे आपने यहां पर ये आउटलेट बना दिया। इस आउटलेट से ये CANAL का पानी इसमें आया और अब यहां से ये Water Course जा रहा है, यहां से ये Water Course जा रहा है, पानी जाएगा अब इसके थ्रू। अब इस Water Course के अंदर कितना पानी, अब इस Water Course में कितना पानी है, तो स्टेटमेंट दोबारा समझे। Discharge capacity depends on the difference of water level in distributary and water course. Water course में कितना वाटर लेवल है, इसके अंदर कितना वाटर लेवल है, इनके डिफरेंस के ऊपर डिपेंड करेगा कि इस आउटलेट की, इस नॉन मॉड्यूलर आउटलेट की डिस्चार्ज कैपेसिटी क्या है। फिर आते हैं semi modular outlets. Semi modular outlet कौन से होते हैं? जिनकी डिस्चार्ज कैपेसिटी किसके ऊपर डिपेंड करती है? डिस्ट्रीब्यूटरी के ऊपर ही डिपेंड करती है कि यहाँ कितना डिस्चार्ज है उसके अकॉर्डिंग इसकी कैपेसिटी होगी। मॉड्यूलर आउटलेट्स वो आउटलेट्स होते हैं जिसकी डिस्चार्ज कैपेसिटी जो होती है वो इंडिपेंडेंट होती है, इंडिपेंडेंट ऑफ कितना वाटर लेवल है डिस्ट्रीब्यूटरी में या Water Course के अंदर, इन दोनों पे डिपेंड नहीं करेगी, वो मॉड्यूलर आउटलेट्स होते हैं। It supplies a fixed amount of discharge to the farmer and hence farmer can plan irrigation accordingly. Farmer, farmer जो है, किसान अपना खेती जो है अपने अकॉर्डिंग आराम से प्लान कर सकता है।
सारी कहानी कहाँ से शुरू हुई थी? रिवर से शुरू हुई थी, माउंटेन से शुरू हुई थी, कहाँ से पानी आया, फिर उसके बाद पानी जब आया तो फिर कैसे कैनाल से लेकर के आए फील्ड तक, अब फिर कैनाल से वाटर कोर्स में कैसे एंटर करवाया, आउटलेट से करवाया, अब वाटर कोर्स में आ गया है पानी, अब कैसे प्रोवाइड करें फील्ड के अंदर। बहुत लोगों के खेत है ना, सिर्फ एक इंसान का खेत थोड़े ना है, बहुत लोगों के खेत हैं। तो इसके अंदर अब अलग अलग सिस्टम हम हमें अडॉप्ट करने पड़ेंगे वाटर को डिलीवर करने के लिए। वाटर को डिलीवर करने के लिए हमें अलग अलग सिस्टम्स अडॉप्ट करने पड़ेंगे। So delivery of water to farms कैसे किया जाए? अब आजकल ये जो आपके ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं, जो भी आप घर पे घर बैठे सामान मंगवा लेते हैं, खाना घर बैठे मंगवा लेते हैं, तो इनकी प्लानिंग्स तो बहुत लेट आकर के हुई है। हम सिविल इंजीनियर्स की जो प्लानिंग थी डिस्ट्रीब्यूट करने की, डिलीवर करने की, वो तो एकदम नेक्स्ट लेवल पे चल रही थी बहुत पहले से ही। हम तो पानी तक को डिलीवर कर रहे थे फार्म्स में, खेतों तक हमने पानी कई सालों पहले, कई सौ सालों पहले पहुंचाना शुरू कर दिया था। ठीक है, ये IT वाले इंजीनियर्स अब थोड़े ज़्यादा हवा में आ रहे हैं कि देखो देखो हमारी वजह से क्या हो रहा है। हम तो बहुत पहले से कर रहे हैं ना सिविल इंजीनियर्स, हमने कितनी बड़ी चीज़ें प्लान कर रखी हैं, आप खुद देखिए। हमने तो पानी तक डिलीवर करवा दिया और वो भी ऑटोमेटिकली ग्रेविटी के थ्रू जा रहा है, उसके अंदर एज सच कोई ज़्यादा पावर भी नहीं लग रही, कोई इलेक्ट्रिसिटी, कोई कंजम्पशन, कुछ ऐसा नहीं हो रहा। Delivery of water to farms, पहला सिस्टम है हमारा continuous delivery system. Continuous delivery system का मतलब कि आप खेतों में कंटिन्यूसली पानी सप्लाई करते जाओ। अब इसका फ़ायदा भी है, नुकसान भी है। फ़ायदा क्या है कि फार्मर को कोई टेंशन नहीं है कि पानी है या नहीं है, पानी उसको मिलता चला जा रहा है। नुकसान क्या है कि जब ज़रूरत नहीं है तब भी आ रहा है, तो ओवर IRRIGATION भी हो सकती है या फिर वो पानी वेस्ट भी हो रहा है यहाँ पर। तो कंटिन्यूस डिलीवरी सिस्टम के अंदर कंटिन्यूस वाटर सप्लाई मिलता है फील्ड को। फ्री डिमांड सिस्टम के अंदर क्या होता है, पानी इतना ज़्यादा है कि किसान जब चाहे तब पानी ले सकता है, जितना चाहे जब ले सकता है वो, तो वो फ्री डिमांड सिस्टम है। फिर उसके बाद आते हैं रोटेशन डिलीवरी सिस्टम के ऊपर। रोटेशन डिलीवरी सिस्टम तब अडॉप्ट कर लेंगे हम जब ऐसी सिचुएशन हो जाए कि भाई पानी जो है वो लिमिटेड है हमारे पास, तो रोटेशन से दिया जाएगा। पानी जो है वो लिमिटेड है तो रोटेशन से दिया जाएगा। अब रोटेशन से देने का मतलब कैसे, बचपन के दिन अगर आप ऐसे हालातों में रहे हैं, ठीक है, अक्सर ऐसा हो जाता है कि middle class, lower middle class या उससे नीचे भी हैं, तो कई बार ऐसी सिचुएशन आती थी कि बचपन में एसी रेयरली ही होते थे कहीं पे। घर में अगर पांच बच्चे हैं तो चारपाई पे सो रहे हैं, बाहर कूलर लगा हुआ है, तो वहाँ पे भी रोटेशन सिस्टम चलता था। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, कौन सबसे आगे सोएगा, फिर नेक्स्ट रोटेशन, फिर उसका नेक्स्ट पाँच दिन बाद ही उसकी टर्न आएगी, तो वो रोटेशन चलता था। ऐसा कुछ होता था आपके साथ? तो होता था तो बता दीजिए, because I have been to such situation, तो मुझे पता है ना कि टर्न आती थी, आज कूलर के आगे कौन सोएगा, फिर कल तुम सोए थे आज मेरी टर्न है, तो ऐसे इस तरीके से वो पांचों का रोटेशन चलता रहता था। वैसे ही क्या है कि अब पानी की कमी है, लिमिटेड अमाउंट ऑफ वाटर है, तो अब रोटेशन सिस्टम से ही पानी दिया जाएगा कि हाँ जी जिसका जितना खेत है पर बीघा इतना टाइम अलॉट कर देंगे। पर बीघा जैसे लेट से टेन मिनट्स दे दिए कि दस मिनट पानी मिलेगा आपको। अब आपके पास अगर दस बीघा है तो टेन इंटू टेन मिनट्स, अगर सौ है तो सौ इंटू टेन मिनट्स, इतनी देर आपको पानी दिया जाएगा मंडे इस बजे इतने बजे से इतने बजे तक। तो वो एक फिक्स्ड स्केड्यूल फिक्स्ड रोटेशन के अकॉर्डिंग दे देते हैं। तो ये हो गया हमारे पास रोटेशन डिलीवरी सिस्टम। नेक्स्ट आता है हमारे पास कंट्रोल डिमांड, या फिर इसे बोल देते हैं मॉडिफाइड रोटेशन। इसके अंदर हम कहेंगे कि प्रायोरिटी तो दी जाए रोटेशन को, लेकिन एक्चुअल डिलीवरी जो है वो डिपेंड करेगी कि एक्चुअल डिमांड क्या है उसके ऊपर, या एक्चुअल अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर क्या है। आपने भले ही बोल दिया उसको कि हाँ जी आपको मंडे को शाम को नौ बजे से ग्यारह बजे पानी मिलेगा, ये आपकी रोटेशन है या फिर ये आपकी बारी है, पानी की बारी कह लीजिए आप उसको, ये आपकी टर्न है। उस वक्त हो सकता है पानी अवेलेबल ही ना हो, उस वक्त नहर में पानी आ ही ना रहा हो, हो सकता है उस वक्त आ रहा हो लेकिन उसको ज़रूरत नहीं है किसान को। तो ये थोड़ा सा एक्चुअल सिचुएशंस के अकॉर्डिंग वेरी कर जाएगा, कंट्रोल्ड और ज़्यादा फर्दर कंट्रोल हो गया उसके ऊपर, कंट्रोल डिमांड आ गया। इसी के अंदर आता है कि वाराबंदी सिस्टम। वाराबंदी सिस्टम ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर है इसी से रिलेटेड सिस्टम है। इसके अंदर प्राइमरी, टर्शरी, सेकेंडरी, ये हम अलग अलग इसके क्राइटेरिया बता देते हैं, अलग अलग लेवल्स बता देते हैं। अब ये लेवल अलग अलग कौन कौन से हैं इनके बारे में देखिए आप। सबसे पहले आपने क्या किया, पानी को रिवर से लेकर के आए, रिवर से कैनाल में आया, कैनाल Main Canal में, फिर ब्रांच में, फिर मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी, फिर उसके बाद आया आपके Water Course के अंदर, और Water Course से फील्ड में जब एंटर करेगा तो जो गेट होता है फील्ड का गेट जिसे हम नक्का बोलते हैं, वहां पहुंचेगा वो। So water from the source is carried by the main canal which feeds two or more branch canals which operate by rotation. अब ये भी हो सकता है कि हमेशा ज़रूरी नहीं है हर एक ब्रांच कैनाल को हमेशा पानी मिलेगा ही। एक Main Canal हो सकता है एक वीक एक ब्रांच को पानी दे, दूसरे वीक दूसरी ब्रांच को पानी दे। अगर यहाँ पर पानी की किल्लत है तो हो सकता है ये Main Canal एक वीक इस ब्रांच को पानी दे, एक वीक हो सकता है इस ब्रांच को पानी दे। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन पहले लेवल पे ही जो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया वो डिस्ट्रीब्यूशन क्या कहलाएगा, ये प्राइमरी लेवल का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। सबसे पहले ही यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। फिर सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर क्या होगा, अब जो लार्ज नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटरी जिनके खुद के अंदर रोटेशन से पानी आ रहा था, फुल सप्लाई जो इनके अंदर आ रहा था जिस वक्त पानी आ रहा था, they are fed by branch canals of primary distribution system. The distributaries supply water to the water course through the outlets. These water course run full supply when the supplying distributary is runner, uh, running. Water is then allocated to fields situated Situated along water course by a time roster. This is tertiary system. कहने का मतलब है कि पहले तो प्राइमरी सिस्टम यहीं आ गया, मेन कैनाल से ब्रांच कैनाल को पानी देना, यहाँ पर कितने कितने टाइम देना, इनका रोटेशन लगा दिया, तो ये हो गया प्राइमरी रोटेशन। फिर सेकेंडरी रोटेशन क्या आएगा कि अब ये ब्रांच कैनाल अपनी इस डिस्ट्रीब्यूटरी को कब कब पानी देगी, इस डिस्ट्रीब्यूटरी को कब कब पानी देगी, तो ये सेकेंडरी लेवल का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। फिर टर्शरी लेवल पे कि अब ये डिस्ट्रीब्यूटरी फील्ड तक पानी लेकर के जा रही थी, यहाँ से अब Water Course के अंदर पानी जा रहा है, अब वो Water Course के अंदर पानी जा रहा है तो इन खेतों के अंदर कब से कब पानी मिलेगा, इनमें कब मिलेगा, इनमें कब मिलेगा, तो ये टर्शरी लेवल पे आ गया। तो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी लेवल पे हमने सेग्रीगेट कर दिया, हमने रोटेशंस बना दी कि इस इस दिन पानी मिलना चाहिए। इस ओवरऑल सिस्टम को ही बोलते हैं वाराबंदी सिस्टम बोलते हैं। एक छोटी सी टर्म्स जो न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलती है, न्यूज़पेपर अगर आपने कभी कोई लोकल न्यूज़पेपर देखा हो तो उसके अंदर लिखा रहता है जो भी उस एरिया की नहरें होती हैं उसके अंदर आज इसमें इतने क्यूसेक पानी छोड़ा गया। क्यूमेक तो हम पढ़ते हैं, हमारे बुक्स के अंदर हम क्यूमेक पढ़ लेते हैं, मीटर क्यूब पर सेकेंड। न्यूज़पेपर में जो आता है या Canals के लिए जो डिफाइन किया जाता है वो क्यूसेक के अंदर किया जाता है। तो क्यूसेक होता है cubic feet per second water, cubic feet per second water. So discharge of the volume of water flowing in the river is measured over time. When the water is measured in cubic feet per second, it is known as cusec. तो cubic feet per second cusec होता है, मीटर क्यूब पर सेकेंड जो है वो क्यूमेक होता है। ये बेसिक सा डिफरेंस है। Clear? Next chapter canal headworks. अगला चैप्टर आता है हमारा कैनाल का हेडवर्क। कैनाल हेडवर्क पढ़ेंगे अगले सेशन के अंदर, क्योंकि इसमें भी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो हमें अच्छे से समझनी होंगी, वरना लास्ट की चीज़ें आप पढ़ेंगे नहीं। अगर आप इस सेशन पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर आपको ये सेशंस अच्छे लगते हैं तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर आप हमारी ऐप के ऊपर भी पढ़ना चाहते हैं, आपकी अपनी ऐप के ऊपर पढ़ना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर पे जाके Sandeep Jyani CIVIL सर्च करना है और आपको यहाँ पर ये ऐप दिखाई देगी। ऐप के ऊपर हमारे कोर्सेज जो हैं ये चल रहे हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। Civil Engineering का प्री टू मेंस कम कोर्स है, एक सिंगल कोर्स जिसके अंदर प्री के हिसाब से मेंस के हिसाब से पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिस सेशंस कर रहे हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी इसी के अंदर कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज भी जब आएगी तो इसी के अंदर मिलेगी आपको। टेक्निकल के सेशन, नॉन टेक्निकल के सेशन, जीके, जीएस सब कुछ आपको इसी के अंदर मिल जाएगा एक सिंगल कोर्स के अंदर ही। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप ऐप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर कोर्स दिखेगा। व्यू डिटेल्स में आप जाएंगे तो वहाँ पर ऐड अ कूपन का ऑप्शन मिलेगा। पेमेंट करने से पहले ऐड अ कूपन का ऑप्शन मिलेगा, आप वो यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा।
सो, अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, कोर्स नहीं भी लें तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐप के ऊपर बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं, बहुत सारे वहाँ पर जो कंटेंट है, जो यूट्यूब सेशंस हम कर रहे हैं उनकी PDF आपको मिलेगी। तो काफ़ी सारी चीज़ें ऐप के ऊपर आपके पास फ्री भी अवेलेबल हैं, तो इसके लिए आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। Till then take care, bye bye. हमारी लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप नीचे कमेंट करके भी बता सकते हैं आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं, या फिर आपके पास अगर कोई फीडबैक है तो वो भी बता सकते हैं। Okay, thank you so much, see you again in next session, take care.